हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और आज हम लेके आए हैं 16 july 2024 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। तो आज का हमारा पहला फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रही आई स्पेस हाइपरबोला वन रॉकेट का संबंध किससे है? तो इसका जो संबंध है ये है अगर देखा जाए चीन से, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है चीन। अब ये अगर देखा जाए जो रॉकेट है ये एक उपग्रह लेकर जा रहा था और ये अगर देखा जाए प्रक्षेपण के तुरंत बाद ही अगर देखा जाए ये नष्ट हो गया, तो इसी कारण अगर देखा जाए ये चर्चा में था। तो आई स्पेस हाइपरबोला वन रॉकेट ये चीन की एक प्राइवेट कंपनी का था और ये एक उपग्रह लेके जा रहा था और जो उपग्रह अगर देखा जाए भूकंप और मौसम के लिए भेजा गया था, लेकिन अगर देखा जाए ये रॉकेट नष्ट हो गया, जिस कारण ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में था। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, पहला विश्व ऑडियो विजुअल और मनोरंजन शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित होगा? तो इसे अगर हम बोल सकते हैं तो इसे बोल सकते हैं world audio video entertainment summit. अब अगर देखा जाए वेब्स, यानी अगर देखा जाए विश्व का पहला हो रहा है ये, तो ये आपको ध्यान रखना है, ऑडियो विजुअल और मनोरंजन शिखर सम्मेलन अब 2024 में आयोजित होगा, तो ये पहली बार हो रहा है। अब ये अगर देखा है गोवा में आयोजित होगा, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। और ये अगर देखा जाए नवंबर 2024 में आयोजित होगा और ये पहली बार हो रहा है, तो आपको याद रखना है कि कौन सा मंत्रालय करवाएगा, तो ये हमारे यहाँ सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा होगा। तो सूचना और प्रसारण मंत्रालय, ये आपको ध्यान रखना है। और इसके जो हमारे मंत्री हैं वो हैं अश्विनी वैष्णव, तो इनका भी नाम आपको याद रखना है, अश्विनी वैष्णव का नाम। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में नीति आयोग के S D G index, S D G India index 2023-24 में किसे शीर्ष स्थान मिला है? तो यह स्थान मिला है उत्तराखंड को, यानी ऑप्शन सी इसका हमारा राइट आंसर है। अभी इससे पहले ये तो जो रिपोर्ट आई है S D G sustainable development index, अभी ये हमारी कुछ दिन पहले अगर देखा जाए तो ये हमारी विश्व की भी आई थी। तो विश्व अगर देखा जाए तो विश्व में हमारा अगर देखा जाए भारत का एक अलग स्थान था। और यहाँ जो बात चल रही है अगर देखा जाए तो यहाँ जो बात चल रही है वो चल रही है हमारी नीति आयोग के दौरान। अब नीति आयोग ने अगर देखा जाए ये राज्यों के लिए जारी करी है, आपको इसमें विशेष बात ध्यान रखनी है, राज्यों के लिए है। और ये इसका चौथा क्रम है, यानी ये अपनी फोर्थ क्रम की रिपोर्ट है। अब इसमें अगर देखा भारत का पहला राज्य कौन सा है, वो है उत्तराखंड, दूसरा है केरल और तीसरा है तमिलनाडु।
तो ये हमारे टॉप थ्री राज्य हैं। और अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा नीचे अगर देखा जाए, नीचे हमारा कोई राज्य अगर है तो वो है बिहार। और अगर हम बात करें भारत का जो ओवरऑल स्कोर है, ओवरऑल अगर देखा जाए पूरे भारत का, तो 22 और 23 वाली जो रिपोर्ट था उसमें था हमारा अगर देखा जाए छियासठ, और अब अगर देखा जाए 23 और 24 वाली जो रिपोर्ट में है तो ये लगभग हमारा हो गया इकहत्तर। तो ये हमारा पहले की तुलना में अब अगर देखा जाए तो ये हमारा अब बढ़ा है। तो इसीलिए अगर देखा जाए तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये हमारी अगर देखा जाए नीति आयोग के द्वारा जारी की गई है। और अगर हम वर्ल्ड में बात करें तो विश्व की जो हमारी विश्व में, तो विश्व में भी आपको याद रखना है कि विश्व की एसडीजी इंडेक्स में अगर देखा जाए भारत का एक सौ नौवां स्थान है। तो वर्ल्ड का एक अलग महत्व है और भारत में अगर देखा जाए एसडीजी का एक अलग है, ये नीति आयोग के द्वारा है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के एपीसीएनएफ कार्यक्रम को पुर्तगाली गुलबेंकियन पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? तो ये एपी है तो आप इससे भी आइडिया लगा सकते हैं, ये है आंध्र प्रदेश, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है आंध्र प्रदेश। अब ये आंध्र प्रदेश का एक सामुदायिक कार्यक्रम है और ये अगर देखा जाए, ये स्पेशली अगर देखा जाए ये किसके लिए है, तो ये अगर देखा जाए तो ये प्राकृतिक कृषि को बढ़ाने के लिए। तो प्राकृतिक कृषि या प्राकृतिक खेती, इसको बढ़ावा देने के लिए आंध्र प्रदेश सरकार ने योजना चलाई थी 2016 में। तो 2016 में ये योजना चलाई थी जिसका नाम था आंध्र प्रदेश सामुदायिक प्राकृतिक प्रबंधित प्राकृतिक खेती। तो नेचुरल फार्मिंग की बात करते हैं ये, और ये 2016 में शुरू हुआ था। अब पुर्तगाली संस्था अगर देखा जाए तो पुर्तगाली पुरस्कार है गुलबेंकियन पुरस्कार, तो ये आंध्र प्रदेश की संस्था को मिला है इसके बेहतर काम के लिए। इसके अलावा आंध्र प्रदेश में अगर देखा जाए अभी हाल ही में एन टी आर भरोसा पेंशन योजना शुरू की गई थी और आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं चंद्रबाबू नायडम नायडू, जिनकी पार्टी का नाम है तेलुगु देशम पार्टी। और यहाँ के जो डिप्टी सीएम है वो हैं पवन कल्याण। और आंध्र प्रदेश की राजधानी कौन सी है? अमरावती। ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में मांसाहारी भोजन पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला शहर कौन सा है? तो दुनिया का पहला शहर है पालिताना, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। और ये आपका है गुजरात में, और गुजरात में भी अगर देखा जाए तो ये है भावनगर ज़िले में, तो भावनगर ज़िले में स्थित है। अब यहाँ अगर देखा जाए ये जो पालिताना है ये अगर देखा जाए जैन मंदिरों का शहर है।
अब आप इसी बात से अगर देखा जाए समझ जाएंगे कि जैन मंदिरों का शहर है, तो जैनी अगर देखा जाए अहिंसा की बात करते हैं, इसीलिए यहाँ अगर देखा जाए जितने भी मांसाहारी भोजन है इसमें प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो गुजरात के भावनगर ज़िले में स्थित एक शहर है हमारा पालताना, यहाँ मांसाहारी भोजन पर पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया और ऐसा करने वाला ये दुनिया का पहला शहर बन गया है। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में कृषि स्टार्टअप को सहायता देने के लिए एग्रीश्योर लॉन्च करने की घोषणा किसने की है? तो एग्रीकल्चर यानी एग्रीकल्चर को बढ़ावा देने के लिए और एग्रीकल्चर यानी कृषि, कृषि में नवाचार करने के लिए लगभग अगर देखा जाए तो साढ़े सात सौ करोड़ निवेश किए जाएंगे। अब कृषि के लिए निवेश कौन करेगा? तो यहाँ पे ऑप्शन है हमारा नाबार्ड, यानी ऑप्शन बी। तो नाबार्ड अगर देखा जाए जो हमारा national bank for agriculture and rural अगर देखा जाए तो ग्रामीण और अगर देखा कृषि क्षेत्रों के लिए कार्य करता है और यही बात करेगा एग्रीश्योर योजना के तहत कृषि में नवाचार की। अब ये नवाचार यानी तकनीकों की बात करेगा और स्पेशली किसमें, तो कृषि में। इसके लिए इसने अगर देखा जाए साढ़े सात सौ करोड़ रुपए की क्या दी है, मंजूरी दी है। ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में खारची पूजा महोत्सव का आयोजन कहाँ हुआ है? तो खारची पूजा महोत्सव का आयोजन हुआ है त्रिपुरा में, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है त्रिपुरा। और अगर हम बात करें ये जो पूजा होती है तो ये अगर देखा जाए इसमें चौदह देवताओं की पूजा होती है, इसीलिए इसे चौदह देवताओं का उत्सव भी कहा जाता है। और ये अगर देखा जाए खार प्लस ची नामक दो शब्दों से बना है। खार का मतलब होता है पाप और ची का मतलब होता है इसकी सफाई। तो पापों की सफाई यानी अगर देखा जाए पाप मुक्त होने के लिए यहाँ पे ये भाई जो होता है आषाढ़ माह, आषाढ़ माह में अगर देखा जाए एक त्यौहार मनाते हैं जिसका नाम है खारची महोत्सव। इसके अलावा अगर बात आती है त्रिपुरा की, जो बांग्लादेश के साथ सीमा लगी हुई है उसे शून्य रेखा भी कहते हैं। इसके अलावा कोकबोरोक भाषा भी कहाँ की है, त्रिपुरा की है, ये भी आपको याद रखना है। <clears throat> नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में विंबलडन पुरुष एकल 2024 का विजेता कौन है? तो विंबलडन अभी अगर देखा जाए हुआ है और यहाँ अगर देखा जाए जो विजेता है वो है कार्लोस अल्कराज, यानी ऑप्शन ए अगर देखा जाए राइट आंसर है कार्लोस अल्कराज। और इन्होंने अगर देखा है नोवाक जोकोविक को क्या है, हराया है। और विश्व में सर्वाधिक ग्रैंड स्लैम अगर किसी के नाम है तो वो नोवाक जोकोविक के नाम है और इन्हें ही हराया है। और इन्हें अगर देखा जाए इन्होंने लगातार अगर बात आती है तो लगातार इन्हें दूसरी बार क्या है, दूसरी बार हराया है। तो ये हमारे अगर देखा जाए मेल कैटेगरी में है कि कार्लोस अल्काराज अगर देखा जाए तो ये हमारे अगर देखा जाए स्पेन से। और अगर हम बात करें अगर देखा फीमेल कैटेगरी में, तो फीमेल कैटेगरी में भी आपको अगर देखा जाए नाम याद रखना है बारबोरा क्रेजिकोवा।
तो आपका विंबलडन है जो मेल कैटेगरी में वो कार्लोस अल्कराज ने जीता है और फीमेल बारबोरा क्रेजिकोवा ने जीता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये अगर देखा जाए साल में अगर देखा जाए सबसे पुराना विंबलडन होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ये सबसे पुराना है जो अभी तक चल रहा है। आगे है हमारा नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रही अपर सियांग जल विद्युत परियोजना का संबंध किससे है? तो जल विद्युत परियोजना संबंध जो सियांग है तो यह है अरुणाचल प्रदेश से, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। क्योंकि जो एक नदी है जो तिब्बत से निकलती है वो नदी है सांगपो, और सांगपो नदी जैसे ही अगर देखा जाए भारत में एंटर होती है तो ये हमारी अरुणाचल के सियांग से एंटर होती है, इसीलिए इसका नाम पड़ जाता है सियांग। और यहीं पर एक बांध बनाया जा रहा है जिसका नाम है अपर सियांग जल विद्युत परियोजना। अब इसका विरोध इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ के लोगों को पलायन करना पड़ रहा है, क्योंकि जब ये बांध बन रहा है तो यहाँ पर अगर देखा है पर्यावरण को काफ़ी नुकसान हो रहा है और लोग भी काफ़ी प्रभावित हो रहे हैं, जिससे उन्हें पलायन करना पड़ रहा है। तो इसी कारण ये काफ़ी ज़्यादा विवादित योजना है। और इसका जो कार्यभार है तो ये अगर देखा है केंद्रीय ऊर्जा मंत्री मनोहर लाल खट्टर जी द्वारा अगर देखा जाए ये योजना पारित की गई है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये सियांग नदी है और सियांग नदी आगे चल के असम में हमारी हो जाती है ब्रह्मपुत्र, और उसके बाद ये बांग्लादेश में अगर देखा जाए तो ये हो जाती है जमुना। तो ये आपको ध्यान रखना है सियांग, तो सियांग नदी है और उसी नदी पर एक बांध बन रहा है सियांग, अपर सियांग जल विद्युत परियोजना, और ये हमारा कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में इंटरनेट और मोबाइल बैंकिंग सुरक्षा बढ़ाने के लिए सेफ्टी रिंग किसने लॉन्च किया है? तो इंटरनेट और मोबाइल बैंकिंग में अगर देखा जाए सुरक्षा है, तो यहाँ अगर देखा जाए सेफ्टी रिंग का मतलब यह है कि केवल अगर देखा जाए आप एक अपने अकाउंट पर लिमिट लगा सकते हैं डेली की, कि आपके अकाउंट से केवल इतना ही पैसा डेली बेसिस पर अगर देखा जाए तो निकल सकता, उससे ज़्यादा पैसा नहीं निकल सकता, तो उसी को सेफ्टी रिंग बोला है। और ये अगर देखा जाए ये करा है पी एन बी ने, पंजाब नेशनल बैंक, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है P N P N B. और अगर बात आती है ये क्यों करा है, सुरक्षित बैंकिंग के लिए, ताकि किसी को भी कस्टमर को कोई भी नुकसान ना हो। तो गाइज़ ये थे हमारे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys, thanks for watching.